mammootty उर्फ मोहम्मद कुट्टी इस्माइल पानीपरम्बिल एक प्रसिद्ध भारतीय फिल्म अभिनेता हैं, जिन्हें मथिलुकल, ओरु वडक्कन वीरगाथा, पोंथन मादा, विधेयन और डॉ बाबा साहेब आम्बेडकर जैसी राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता फिल्मों के लिए जाना जाता है। उन्हें दक्षिण भारतीय फिल्म उद्योग में मेगा सुपरस्टार और एक महान अभिनेता के रूप में भी जाना जाता है। अभिनेता पिछले 50 वर्षों से भारतीय सिनेमा उद्योग में अग्रणी सितारों में से एक रहे हैं। उन्होंने मलयालम, तमिल, तेलुगु और कन्नड़ जैसी विभिन्न भाषाओं की 400 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है। जन्म 7 सितंबर 1951, उम्र 73 वर्ष, चंदिरूर। जीवन साथी सल्फात कुट्टी, जन्म उन्नीस सौ उनासी। बच्चे दुलकर सलमान, कुट्टी सुरुमी। भाई बहन इब्राहिम कुट्टी, जकारिया पानाप्राम्बिल, अमीना पानापाराम्बिल, शफीना पानापाराम्बिल, सौदा पानापाराम्बिल। ऊंचाई एक दशमलव आठ दो metre. Mammootty net worth in rupees three hundred and forty crore rupees. अपने अभिनय करियर के अलावा वह फिल्म निर्माण और वितरण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। 2010 में वे कैराली टीवी, पीपल टीवी और चैनल वी जैसे मलयालम टीवी चैनलों के अध्यक्ष बने। बाद में उन्होंने 2009 में प्ले हाउस नाम से अपना खुद का प्रोडक्शन हाउस लॉन्च किया। निजी जीवन। mammootty का पालन पोषण केरल के कोट्टायम जिले के वैकोम के पास चेम्पू गांव में हुआ था। उन्होंने उन्नीस सौ उनासी में सुल्फत से विवाह किया। उनके दो बच्चे हैं, सुरुमी और दुलकर सलमान। उनके छोटे भाई इब्राहिम कुट्टी भी एक अभिनेता हैं। इब्राहिम कुट्टी के बेटे मकबूल सलमान भी एक फिल्म अभिनेता हैं। करियर जीवन। उन्होंने 1971 में फिल्म अनुभवंगल पाली चाकल में अपनी पहली शुरुआत की। इस फिल्म का निर्देशन के एस सेतुमाधवन ने किया था। सात साल के अंतराल के बाद अभिनेता को मेला, विल्कन डुंडू स्वप्नंगल जैसी फिल्मों में अभिनय करने के अच्छे अवसर मिले। अभिनेता ने फिल्म अहिंसा में सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए अपना पहला केरल राज्य फिल्म पुरस्कार जीता। बूटक कन्नाड़ी, डॉ बाबा साहेब अम्बेडकर, पोंथन माड़ा और विधेयन जैसी फिल्मों में उनका शानदार प्रदर्शन मलयालम फिल्म उद्योग में लोकप्रिय है। mammootty ने कुछ गैर मलयालम फिल्मों में भी अभिनय किया है, जिनमें तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नड़ और अंग्रेजी फिल्में शामिल हैं। 1990 में उन्होंने के मधु द्वारा निर्देशित मौनम सम्मधम से तमिल में डेब्यू किया। उन्होंने के बालाचंदर, अजगन, मणिरत्नम, थलापति, फाजिल, किलिप्पेचु केक्कावा, एन लिंगुस्वामी, आनंदम और राजीव मेनन, कंदुकोंडेन कंदुकोंडेन उन्नीस सौ तिरानवे सहित निर्देशकों के लिए तमिल फिल्मों में अभिनय किया है।
उन्होंने के विश्वनाथ की तेलुगु फिल्म स्वाति किरणम उन्नीस सौ बानवे में अनंत शर्मा की भूमिका निभाई। 2012 में उन्होंने कन्नड़ मलयालम द्विभाषी फिल्म शिकारी में अभिनय किया। उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में रिलीज हुई थ्री यात्री के जरिए हिंदी फिल्मों में अपनी शुरुआत की, हालांकि एक प्रमुख अभिनेता के रूप में उनकी पहली फिल्म धरतीपुत्र थी। उन्होंने जब्बार पटेल द्वारा निर्देशित डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की जीवनी पर आधारित फिल्म में अभिनय किया, जो अंग्रेजी में थी। वे सौ झूठ एक सच 2004 में भी नजर आए। mammootty ने अपनी कई मलयालम फिल्मों को तेलुगु और तमिल सिनेमा में डब किया है, जैसे डबल्स, चट्टम्बिनाडु, परुंथु, अन्नान थम्बी, थोमन मक्कलम, सेथुराम अय्यर सीबीआई और पझस्सी राजा आदि। पुरस्कार। उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए तीन राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, सात केरल राज्य फिल्म पुरस्कार और तेरह फिल्म फेयर पुरस्कार दक्षिण जीते हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे में कला के प्रति उनके योगदान के लिए उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। उन्हें जनवरी 2010 में केरल विश्वविद्यालय और दिसंबर 2010 में कालीकट विश्वविद्यालय से मानद डॉक्टरेट की उपाधि भी मिली है।